नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में omr sheet के बारे में बात करने वाले हैं कि किस प्रकार से जांच करते वक्त omr sheet के साथ गड़बड़ी की जाती है, जिसके कारण पढ़ने वाले कैंडिडेट का रिजल्ट नहीं हो पाता है, जबकि बिना पढ़ने वाले कैंडिडेट का रिजल्ट हो जाता है। आपको बताएंगे कि किस प्रकार से कुछ चंद पैसों के खातिर स्टूडेंट के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया जाता है, इसलिए आप वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। ओएमआर शीट में किया गया खेल। सहकारिता भर्ती घोटाले की जांच कर रही एसआईटी को पुख्ता सबूत मिले हैं कि अधिकारियों, आईएएस और नेताओं के गठजोड़ ने मेधावियों को परीक्षा से दूर करने की बड़ी साजिश रची। जो अभ्यर्थी अच्छे नंबर पाकर मेरिट में ऊपर आ रहे थे, उनकी ओएमआर शीट पर सही उत्तर वाले विकल्पों के अगल-बगल एक-एक और गोले बना दिए गए ताकि वे मेरिट से दूर हो जाएं। ऐसे सैकड़ों ओएमआर शीट पाई गई है जिनमें दो-दो गोले जानबूझकर बना दिए गए हैं। स्कैनिंग कंपनी के जरिए किया गया खेल। एसआईटी की जांच में सामने आया कि यह काम राम नरेश की स्कैनिंग एजेंसी के द्वारा किया गया। इसमें एक नेता के करीबी की भी बड़ी भूमिका रही। ऐसा ऊपर से मिली सूची के अभ्यर्थियों को समाहित करने के लिए किया गया था। एसआईटी ने अब ओएमआर शीट का फॉरेंसिक जांच कराने का फैसला किया है। वहीं जल्द ही नोटिस जारी कर पूछताछ का सिलसिला शुरू किया जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से ओएमआर के साथ जांच के दौरान गड़बड़ी की जाती है, जिसके कारण पढ़ने वाले कैंडिडेट का रिजल्ट नहीं हो पाता है, जबकि बिना पढ़ने वाले कैंडिडेट पैसे देकर रिजल्ट ले लेते हैं। और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि ये साजिश अधिकारियों, आईएएस और नेताओं के द्वारा रचा गया। ये मामला उत्तर प्रदेश का है। इसी प्रकार से कई राज्यों में गड़बड़ियां की जाती है, लेकिन कुछ राज्यों का ही उजागर हो पाता है। तो आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से चंद रुपयों के खातिर छात्रों के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया जाता है। तो आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब तथा वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।